हाय डेवलपर्स, कैसे हो आप सब। अ, तो आज हम लोग, अ, जो interview question देखने वाले हैं उसमें हम लोग देखेंगे कि var, let और const में क्या डिफरेंस होता है। तो इसके पहले अगर, अ, जो हमारी पहली वीडियो थी कि JavaScript क्या होता है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो ज़रूर देख लीजिए, जहां हमने बेसिक कवर किया है कि हम लोग JavaScript में किस तरीके से variable डिफाइन करते हैं, कैसे उसको प्रिंट करते हैं कंसोल में, या फिर उसको कैसे प्रिंट करते हैं ब्राउज़र में। तो ये सब चीज़ें हमने वहाँ पे कवर किया हुआ है, तो आप उसको ज़रूर देख लीजिए। अच्छा, अ, वीडियो में बढ़ने से, अ, पहले एक चीज़ और मैं लास्ट वीडियो में बताना भूल गया था कि जो भी चीज़ हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं आप उसको बस ध्यान से देखिएगा। मैं क्या करूँगा, इसकी जो, अ, जो भी हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, हम लोग इसको, अ, GitHub पे जो भी, अ, URL बनाएंगे हम लोग, वहाँ पे हम इसको डाल देंगे और इसकी URL आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से इसको चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप केवल इसको कवर कीजिए, आप इसको देखिए कि ये चीज़ कैसे हो रही है, क्या हो रही है। आप इसको अभी कोडिंग करने का प्रयास मत कीजिएगा, ठीक है, नहीं, नहीं तो आपको ठीक से समझ नहीं आएगा ये चीज़ क्या हो रही है। तो जो भी, अ, कोडिंग होगी, जो भी स्क्रिप्टिंग होगी, मैं इसको डाल दूंगा GitHub पे और आप वहाँ से कोड ले सकते हैं, ठीक है। तो, अ, अब ये var, let और const क्या होता है, इसके, अ, बारे में हमने ऑलरेडी एक वीडियो में कवर किया हुआ है। उस वीडियो की जो लिंक होगी मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा और प्रयास करूंगा कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूं, क्योंकि अगर मैंने फिर से वही चीज़ यहाँ पे कवर करने का प्रयास किया तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा बोरिंग हो जाएगी। तो इस वजह से हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि हम लोग केवल ये चेक करें कि var, let और const में, अ, स्क्रिप्टिंग वाइज, कोडिंग वाइज क्या डिफरेंस होता है, वो हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे, क्यों-, क्योंकि हमने डेफिनेशन ऑलरेडी इसका कवर किया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं var को, ठीक है। var a is equal to 10, ठीक है। अब हमने फिर से डिफाइन किया var a is equal to 5। अब अगर मैं इसको कंसोल करता हूँ तो आपके हिसाब से आंसर क्या यहाँ पे आना चाहिए। अगर मैंने यहाँ पे इसको कंसोल किया a, ठीक है, तो यहाँ पे जो हमें आंसर मिलेगा ऑब्वियसली वो हमें मिलेगा 5। क्यों? क्योंकि ये जो, अ, दोबारा हमने डिफाइन किया है ये करेगा इसके पुराने variable को ओवरराइट कर देगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, आपने देखा यहाँ पे हमको यहाँ पे फाइव मिल गया। अच्छा, मैं यहाँ पे एक चीज और आपको बताना चाहूँगा। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, फॉर एग्जांपल जैसे मैंने यहाँ पे अगर लिखा वेर ए, ठीक है, यहाँ हमने क्या किया, यहाँ हम लोगों ने वेर ए अगर लिखा तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि हम लोग फिर से एक वेरिएबल को रीडिक्लेयर कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो अगर होता है ए इज इक्वल टू फाइव, इसका मतलब हो रहा है कि हम लोग उसको रीडिफाइन कर रहे हैं। आप इस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा <clears throat> क्योंकि ये टर्म जो है वेर, लेट और const में काफी ज्यादा यूज होने वाला है कि अगर हमने वेर ए किया, इसका मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो हमारा वेरिएबल है, आई मीन जो ए, ए जो है, इसको हम लोग दोबारा से रीडिक्लेयर कर रहे हैं, ठीक है। और अगर हमने ए इज इक्वल टू फाइव किया, इसका मतलब कि हम लोग उसको रीडिफाइन कर रहे हैं, मतलब फिर से उसमें एक नया वैल्यू डाल रहे हैं, ठीक है। ये इस कॉन्सेप्ट को आप याद रखिए क्योंकि ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि हमने var a is equal to ten किया, ठीक है, फिर हमने क्या किया, var a is equal to five. तो यहाँ हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग वेर ए को फिर से रीडिक्लेयर भी कर रहे हैं और रीडिफाइन भी कर रहे हैं। और ये चीज वेर के साथ पॉसिबल है, जो हमारा कीवर्ड है वेर, उसके साथ ये चीज पॉसिबल है कि हम लोग किसी वेरिएबल को अगर वो वेर है तो हम लोग उसको रीडिक्लेयर और रीडिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं लेट के साथ, let b is equal to twenty, ठीक है। अब अगर हम इसको कंसोल करते हैं, देखिए हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, हमने यहाँ पे किया इसको b और हमने यहाँ पे हमें ट्वेंटी मिल गया, ठीक है। अब क्या हम लोग फिर से इसको डिफाइन कर सकते हैं और डिक्लेयर कर सकते हैं? हमने यहाँ पे क्या किया इसको, मान लीजिए हमने थर्टी किया, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑलरेडी एरर दे रहा है, लेकिन हम लोग चेक भी कर लेते हैं क्या एरर आता है, रीडिक्लेरेशन ऑफ लेट बी, ठीक है, सिंटैक्स एरर। तो यहाँ पे इसने क्या बता दिया कि ये जो हमारा लेट है इसको हम लोग रीडिक्लेयर नहीं कर सकते, जो हमारा ये जो बी है, क्योंकि ये डिफाइन है लेट कीवर्ड के थ्रू। तो अब यहाँ पे ये चीज है कि हम लोग दोबारा से अगर किसी वेरिएबल को हमने लेट डिफाइन किया हुआ है तो हम लोग दोबारा उसको रीडिक्लेयर नहीं कर सकते। तो क्या अगर रीडिक्लेयर नहीं कर सकते तो क्या उसको रीडिफाइन कर सकते हैं? मैं फिर से यहाँ पे लिख देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। ये होगा, हो गया आपका री रीडिक्लेयर, ठीक है, और ये हो गया री रीडिफाइन, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हम लोग चेक करेंगे कि क्या इसको हम लोग फिर से रीडिफाइन कर सकते हैं कि नहीं, ठीक है। यहाँ हमने इसको किया, जो लेट कीवर्ड था हमने उसको रिमूव कर दिया। पेज रिफ्रेश करते हैं। अब आप यहाँ देखिए ये क्या हो गया, थर्टी हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि लेट में हम लोग कीवर्ड को रीडिफाइन कर सकते हैं, जो हमारा वेरिएबल उसको रीडिफाइन कर सकते हैं, लेकिन रीडिक्लेयर नहीं कर सकते। और ये जो हमारी वीडियो है हमने वहां पे ऑलरेडी कवर किया हुआ था, जो हमारी वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है वेयर लेट और const पे, अगर आपने उसको देखा होगा तो हमने वहां पे ऑलरेडी कवर किया हुआ है कि वेयर को हम लोग रीडिक्लेयर और रीडिफाइन कर सकते हैं, जबकि Let को हम लोग रीडिक्लेयर नहीं कर सकते, लेकिन रीडिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं const में। ठीक है, const c is equal to हमने यहाँ पे किया 50। हम लोग इसको प्रिंट करते हैं, ये c को हमने प्रिंट किया, यहाँ पे डिफाइन किया और आप यहाँ देख सकते हैं 50 आ गया। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग फिर से करते हैं रीडिक्लेयर। हमने यहाँ पे क्या किया, इसको 60 कर दिया। ठीक, अब हम लोग इसको प्रिंट करके देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे वही और एरर आ गया कि हम यहाँ पे इसको रीडिक्लेयर नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या हुआ कि Let और const को हम लोग रीडिक्लेयर नहीं कर सकते। तो अब यहाँ पे चेक करते हैं क्या हम लोग इसको रीडिफाइन कर सकते हैं const को। हमने यहाँ पे c is equal to sixty किया, ठीक है, चेक किया, ये फिर से एरर दे दिया। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो invalid constant assignment to const c। इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ, ये भी आपको दे रहा है टाइप एरर। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो हमारा const है उसको ना तो हम लोग रीडिक्लेयर कर सकते हैं और ना ही रीडिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग हम लोगों ने तीनों एग्जाम्पल देख लिया कि जो हमारा var है वहां पे हम लोग रीडिक्लेयर और रीडिफाइन दोनों कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा Let है वहां पे हम लोग रीडिक्लेयर तो नहीं कर सकते लेकिन रीडिफाइन कर सकते हैं। और जो हमारा const है यहाँ पे हम लोग ना रीडिक्लेयर कर सकते हैं ना ही रीडिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे एक और interview question बन जाता है, वो भी हम लोग देख लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप JavaScript interview तैयारी कर रहे हो तो हमारे ई बुक को जरूर चेक करो, जहां हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट interview question को कवर किया है जो काफ़ी ज़्यादा interview में पूछा जाता है। तो ई बुक की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और साथ ही साथ अगर आप अमेजन से परचेस करना चाहते हो तो उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो एक बार आप जरूर चेक करो। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हमने क्या किया, एक var लिया, वेरिएबल लिया हमने। यहाँ पे सपोज हमने लिया x is equal to zero. ठीक है, उसके बाद हमने एक फंक्शन बनाया, फंक्शन माई फंक्शन, और यहाँ हमने डिफाइन कर दिया। यहाँ पे सीधा हम लोग क्या करेंगे, कंसोल करेंगे इसको, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ हम क्या करेंगे, x को कॉल करेंगे। यहाँ पे ज़ीरो नहीं, यहाँ पे हम लोग टेन ले लेते हैं। ठीक है, और अब हम लोग क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे डिफाइन कर देंगे var x is equal to five। ठीक, अब यहाँ हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा फंक्शन है इसको हम लोग कॉल करेंगे।
अब हम लोग इसको कॉल करेंगे तो हम उसे देखते हैं यहाँ पे आउटपुट क्या आता है। आउटपुट यहाँ पे आ गया, देखिए अनडिफाइंड। अब यहाँ पे अनडिफाइंड क्यों आया, हम यहाँ पे लिख लेते हैं इसको कि यहाँ पे हमें क्या मिला, अनडिफाइंड मिला। ये अनडिफाइंड इसलिए मिला यहाँ पे क्योंकि ये जो हमारा var है ये क्या है, ये ग्लोबल स्कोप है। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग इस वेरिएबल को जो हमारा x है हम लोग इसको यहाँ पे कॉल करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये वेरिएबल इसको एक्चुअली में कहीं मिल नहीं रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं var यहाँ पे डिफाइन है, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं उसको इसके पहले ही एक्सेस करने का प्रयास कर रहे हैं। इस वजह से क्या हो रहा है कि ये हमें अनडिफाइंड दे रहा है। फिर से समझते हैं इसको। ये जो हमारा var या x हमने यहाँ डिफाइन किया, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक फंक्शन के अंदर आ गए हैं, लेकिन इस फंक्शन में हमने क्या किया इसको कि हम सीधा इसको पहले ही कॉल कर रहे हैं कंसोल डॉट लॉग में x हम इसको पहले ही एक्सेस करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन जो हमने इसको डिफाइन किया है फिर जो हमने इसको डिक्लेयर किया है वो उसके नीचे किया हुआ है। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि ये हमें अनडिफाइंड दे दे रहा है। अब हम लोग ये तो पता है कि ये जो var है ये क्या है, ये फंक्शन स्कोप आप कह सकते हो या फिर इसको ग्लोबल स्कोप भी कह सकते हो, ठीक है। लेकिन जो हमारा let कीवर्ड है या जो, जो हमारा const कीवर्ड है वो क्या होता है, वो एक ब्लॉक स्कोप होता है। मतलब वो किसी पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर ही एक्सेस किया जा सकता है, वो ब्लॉक के बाहर एक्सेस नहीं किया जा सकता। अब हम लोग वो भी देख लेते हैं उसका एग्जाम्पल। तो यहाँ तो आपने देख लिया कि अगर हम लोग var कीवर्ड को अगर हम लोग डिफाइन करने से पहले या फिर डिक्लेयर करने से पहले अगर हम उसको एक्सेस करेंगे तो ये हमें मिलेगा अनडिफाइंड। आपसे interview में पूछ सकता है कि अनडिफाइंड क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं let कीवर्ड के थ्रू कि let कीवर्ड या फिर const कीवर्ड में हम लोग को क्या एरर मिलता है, क्या वहां भी हमें अनडिफाइंड मिलेगा, क्योंकि उसका जो प्रॉपर्टी होती है उसकी प्रॉपर्टी तो अलग होती है, var की प्रॉपर्टी अलग है और let और const की प्रॉपर्टी अलग होती है। तो एक्स जो हमारा var है यहाँ तो उसने हमें अनडिफाइंड दे दिया, लेकिन अगर हम सेम हम लोग चीज, अ, let और const के साथ करते हैं तो हमें क्या मिलता है, अब हम लोग वो देखते हैं। Let, अ, अब हम, हम लोग कर लेते हैं m is equal to suppose, uh, twenty कर लिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग लिखते हैं फंक्शन माई फंक्शन let, ठीक है, और सेम चीज़ हम लोग यहाँ भी कर लेते हैं। और यहाँ हमने डिफाइन कर लिया, वेरिएबल, अ, कर दिया m, और यहाँ भी हमने क्या कर दिया इसको, अ, m कर दिया, और ये हमारा let है, हमने इसको यहाँ पे let कर दिया, ठीक है। अब हम लोग इस फंक्शन को कॉल कर लेते हैं, देखते हैं इसका आउटपुट क्या आता है। इसको हम लोग कमेंट कर देते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो।
ठीक है, अभी हमने इसको कमेंट कर दिया है, लेकिन जब हम लोग, जब मैं इस कोड को पुश करूंगा ऊपर में गिटहब पे, तो मैं आपको ये सब अनकमेंट करके ही वहाँ करूंगा ताकि आपको दिक्कत ना हो इस चीज़ को समझने में। तो अब हम लोग इसको कॉल करते हैं, देखते हैं यहाँ पे क्या आता है, क्योंकि अब हमारा अब इस बार हमारा ये सब क्या है, Let के साथ हम लोग इसको एक्सेस कर रहे हैं। देखते हैं क्या होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अब आ गया रेफरेंस एरर। ठीक है, can't access lexical declaration M before initialization. मतलब ये क्या बोल रहा है कि जो हमारा Let है उसको हम लोग बिना डिफाइन किए या फिर बिना बिना डिक्लेयर किए हम लोग उसको एक्सेस नहीं कर सकते, बिना उसको इनिशियलाइज किए हम लोग उसको एक्सेस नहीं कर सकते। ये होता है Let. ठीक है, कि Let में हम लोग क्या कर सकते हैं, Let में क्या होता है कि अगर हम लोग किसी भी वेरिएबल को बिना एक्सेस किए, हमें बिना डिक्लेयर किए, बिना उसको इनिशियलाइज किए अगर हम उसको एक्सेस करने का प्रयास करेंगे तो वो हमें एरर दे देगा। एरर क्या होगा, रेफरेंस एरर। इस बार हमें रेफरेंस एरर मिला है। ठीक है, ये हो गया हमारा रेफरेंस एरर। अब हम लोग एक काम करते हैं, अब हम लोग Let से देख लिए, अब हम लोग सेम चीज हम लोग देखते हैं const के साथ भी कि वहां पे क्या चीज होती है। ठीक है, अब देख लेते हैं const कीवर्ड के थ्रू, जहां हमने इसको const किया, ठीक है, यहाँ भी हमने इसको const कर दिया। अब m के जगह हम लोगों ने यहाँ पे ले लिया n। ठीक है, और ये जो एरर है अभी हमने इसको हटा दिया क्योंकि हमें ये चेक करना है कि इसका आउटपुट क्या आता है। ठीक है, हम लोग अब यहाँ पे सारे मेरे कोड कमेंट हैं, इसके अलावा कोई कोड नहीं है। अब मैंने क्या किया, इसको यहाँ पे रिफ्रेश किया, रिफ्रेश किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे फिर से वही आ गया रेफरेंस एरर। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा Let और const है, यहाँ पे हम लोग किसी भी वेरिएबल को बिना इनिशियलाइज किए हुए, बिना उसको डिक्लेयर किए हुए अगर हम उसको एक्सेस करने का प्रयास करेंगे तो वो हमें क्या दे देगा, एक रेफरेंस एरर दे देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक हमारा अलग ही interview question बन चुका है ऑलरेडी। हमारे यहाँ पे एक interview question बन गया कि अगर हम लोग var कीवर्ड को बिना इनिशियलाइज किए हुए एक्सेस करने का प्रयास करेंगे तो हमें क्या एरर मिलेगा, और अगर हम लोग Let और const कीवर्ड को बिना इनिशियलाइज किए हुए एक्सेस करने का प्रयास करेंगे तो हमें क्या एरर मिलेगा। ठीक है, तो हम लोगों ने जो भी interview question में वहां पे कवर किया हुआ था वो सारे चीज हम लोग यहाँ पे कवर कर चुके हैं कि var में, Let में और const में क्या डिफरेंस होता है, हमने ऑलरेडी यहाँ कवर कर लिया। और जो हम लोगों ने कवर किया था वहां पे कि जो हमारा var है वो क्या होता है, एक ग्लोबल स्कोप या फंक्शन स्कोप होता है, और जो हमारा Let या फिर जो हमारा const होता है वो एक ब्लॉक स्कोप होता है। तो अब अब इन अब ब्लॉक स्कोप में या फिर ग्लोबल स्कोप में क्या डिफरेंस होता है, हम लोग इस चीज़ को ऑलरेडी यहाँ पे हम लोग कवर कर चुके हैं कि अगर हम लोग किसी कीवर्ड को var से डिफाइन करते हैं और बिना उसको इनिशियलाइज किए अगर हम लोग उसको एक्सेस करेंगे तो हमें क्या एरर मिलेगा, और सेम चीज़ अगर हम लोग Let या const के साथ एक्सेस करने का प्रयास करते हैं तो हमें क्या एरर मिलेगा। तो उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा कि var, let और const में क्या डिफरेंस होता है। तो आज के बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।